नमस्कार दोसों आप शबी का बहुत बहुत श्वागते दोसों 33 कोटी देवी देवताओं ने दे दिये हैं शंकेद अब आपके जिवनकाल में शफलता का किरन जाखने वाली है हज़िया दोसों हम आप शबी को बता दें कि अब आपके मस्टिक्स में आपके शोय हुए किशमत की किरन जग मगाने वाली है क्योंकि दोसों हम आप शबी को बता दें कि या शमय बर्मांड के शमस देवी देवता आपके शाह था चुके है जिया दोसों हम आप शिभी को बता दें कि दोस्तों आपने अपने जिनकाल में एश्वी शारी शमश्याओं का श्रमना क्या है जिन में आपको इश्वर का शाथ मिला है जिया दोसों और इनी शिभी के कारण आपका होशला भी बुलंद रहा है हर शमश्याओं को शमधान आप हंसते हुए मुश्कुराते हुए किये हैं लेकिन दोस्तों कुछ समय पहले से आप शिबी की जुनकाल में यही घटमाई होने लगी है कि आपका मन बहुत यह अस्तीर हो चुका है और आपको लगने लगा था कि आपकी जुनकाल में अब बदलाव हो ही ने शक्ता शायद भगवान का हाथ ही आपकी जुनकाल से हट चुके हैं लेकिन दोस्तों आप शिबी को बिता दें कि बुराई कितना भी ताकत लगा ले शच्चाई के शामने उन्हें हार माननी पड़ती है जिया दोस्तों और याई श्यमाई भी आप शबी की जुनकाल में आपकी सच्चाई का जित दिलाने शबी देवी देटाओं ने भी गभाई दे दी है जिए दोसों तो दोस्तों अब आप शबी की जुनकाल में बर्माण के शबी देवी दुटाओं ने जो शंकेत इये हैं उनके अनुशार आपको कौन-कौन से बातों का ध्यान अगना अगना होगा शाथिया देवी देवता आपको कौन-कौन से बड़ी खुशकबरी देने व श्रिवाद आप शिवी की जुनकाल पर लगरतार पढ़ती रहें दोसों तो दोस्तों शबी बातें बहुत ही गहरी तरिकेशे आज वीडियो में बताने वाले हैं तो दोस्तों अब अंत तक देखना आप शबी का जिवेदारी होगा बश हम इस बात की गिरेंटी देते हैं कि दोस्तों वीडियो को अगर आप शुरू से लेकर अंत तक देखेंगे तो दोस्तों आपको जीवन में बहुत अच्छा ज्यान प्राप्त होगा और आप खुशी के नुपती अवश्य करेंगे जिया दोस्तों तो आई दोस्तों बात करते हैं सब से पहले दोस्तों 33 कोटी देविदेवताओं के सच्चे भक्त वीडियो को एक प्याराश लाइक जरू करें और शाथी चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट बॉक्स में जय माता दिलिग दें 33 कोटी देविदेवताओं का शुमिश्य बाद आप शभी को प्राप्त होगा जी दोस्तों तो आई दोस् भक्त तू सोचता है कि मैं तेरे गीता के पाट से खुश हूँ तो ये तेरा वहम है मैं तेरे पाट से बिल्कुल भी प्रशन नहीं हुआ जैसे ही भक्त ने शुना वो नाचने लगा और जूमने लगा भगवान ने कहा अरे मैंने कहा कि मैं तेरे पाट से खुश नहीं हू तू नाच रहा है भक्त बोला भगवान मेरे प्रभू आप खुश हो या नहीं हो ये बात मैं नहीं जानता लेकिन मैं तू इसलिए खुश हूँ कि आपने मेरा पाठ कम से कम शुना तो शही इसलिए मैं नाच रहा हूँ जिया दोसों और इसलिए प्रकार दोस्तों भगवान भी हमारा परिक्षा लेते हैं तो दोस्तों अगर भगवान हमें कोई भी परिणाम दे हमें उन पर खुश रहना चाहिए क्योंकि भगवान अच्छे कर्म का अच्छा ही फल देते हैं भले ही या शुमें हमें वह बुरा लग रहा हो ल के लिए कमेंड बॉक्ष मिक दे जैस रिकिशना रादे रादे तो आई दोस्तों बेशी के शाद बात करते हैं कि 33 कोटी देवी देवताओं ने जो शंकेत दिये हैं वा कौन-कौन से शकेत हैं शादे दोस्तों आपको कौन-कौन से बड़ी खुशकबरियां मिलने वाली है द जी दोस्तों आने वाले श्मय में 2-4 दिनों के अंदर शकार्तमक विचार धारा की लोगों के शंपर्क में रहने का आपको अवश्चर प्राप्त होगा जी दोस्तों जिससे आप अपने अंदर शकार्तमक बदलाव भी महसुश करेंगे 33 कोटी देवी दिताओं के और शिर कि 33 कोटी देवी दिताओं के शिर्बाद से अब आपके परभावल सी लोगों शे शंपर्क बनने वाले हैं जी दोस्तों और उन शे आपको रहन सहन की नई नी जानकारियां मिलने वाली हैं शमाजी वाफिर राजनिती गतिकों में भी अपनी उपस्तिती रखें दोस्तों विद्यारती गंड अपनी कारे शमता पर पूरा विश्वास रखें 33 कोटी देवी देताओं के श्रीबाद से अब आपको हर कारियों में शुपलता की प्राप्ती हुई दिखाई दे रही है ज्या दोस्तों याश्यों में वे पूरी तरीकेश अपनी पढ़ाई के दियों में आपका वर्चस रहेगा शादी दोस्तों प्रॉप्टी के खरित से रोग शमदी कोई प्लानिंग है तो याश्यों में किर्यानित हो शकती है शंतान के किसी शमद्शा को हल मिलने से आपका शोय आत्मक रवाया रहेगा जो कि आपके घर परवाल के लिए बहुत शाबित होगा जिए दोस्तों आप शुभी को बता दें कि 33 कोटी देविदिताओं का शुरुबात अब आपके शाहत रहने से किसी प्रतिश्टित व्यक्ति से मिलन का उशर भी आपको प्रात होगा धार्मी क्रिया कलापों में भी वैस्ता बनी रहेगी जिसे तन और मन दो पूरी तरह बदलने के रास्ते पर आएंगे जिए दोस्तों आप शुभी को बताया दें कि आश्में आपको 33 कोटी देविद्यताओं का शुमरन करना चाहिए हमेशा अपने जुनकाल में जय भोलेनाद जय श्री राम हर-हर महादेव शुभी के नामों को लेना है शुभा शाम इस मंत्रों को इस नाम को आप जब कर लेंगे तो दोस्तों यकीन मानिए 33 कोटी दिव देताओं उपर इतना किरपा दिश्री बर्शाएंगे कि जुनकाल की शारी आपकी परिशानियां घत्म हो जाएंगी जय हनुमान शंकट मोचन जय मातादी जय मादुर्गे शभी को दोस्तों इन बातों को याद रखिए 33 कोटी दिव देताओं कर शिरवात आने वाले कि ही में दोसिते चार दिनों तक बहुत इकिरपा दिश्री बर्शाने वाली है जिन दोस्तों हम आप शि Civ को बिबता दें कि वाय को श्याय आप शिपी के लिए बहुत भी बहतर ही अपने कारियों को बहत्रिन तरीके से पूरा करने में भी शक्चम रहेंगे गर की रिद्येख रेख तता शुक्ष विदाशनमंदी कारियों में भी आपका बहत्रिन शमय वैतित होगा जी दोसों हम आप शुबी को बता दें कि व्यक्तिगत गतिव दियों में वैस्ता बने रहेगी 33 कोटी दिव देताओं के शुरबाश ये आपका शिद्धान दुआ दे तता व्यापक दिश्टिकों शमाज में आपकी शबी को और अधिक निखारेगी शमाज में आपका मान श आपको लाब की प्राप्ते आउश होगी यश में आपमें उपलब्दियां उमीद शमंदी जो भी शपने आपने सजाई थे दोस्तों वह काफी हद तक पूरे होने वाले हैं क्योंकि दोस्तों यश में बर्मांड के शबी देव देताओं का अशिरुबाद आप शुबी के चारों और चकण की तरह ढूमने वाले हैं जिसे दोस्तों आपके अंदर एक अलगी उटजा का अड़ी शक्ति का आप इसलिए दोस्तों यह में पूरे जोश वा फिर मेहनत के शाथ अपने कारियों को करते रहें कारियों के प्रती प्रयास्त रहें यह दोस्तों परतिजबता के दौर में खुद को शाबिद करने का यह आपके लिए बहुत यह अच्छा मुका है जब 33 कोड़ों का शुरुबाद आपके शाथ है जी अदोसों तो भूल शे भी दोस्तों शमय को प्रवाद ना करें यह लोगों का शाथ ना जाएं जो आपके लिए गलत है इन्हीं लोगों के शाथ जाएं जो आपके अंदर एक अच्छी सोच जागरित करते हैं जो आपको प्रयरित करते हैं कि यह चीद तुम्हारे लिए शही है या जिस तुम्हारे लिए गलत है यानि कि दोस्तों इन दिनों में शमय का आप शही तरके से सद्वी प्योग करें अपने रूची पुनकारियों में भी वयस्त वयत्तित करने शिये आपका शारिक और मानसिक इस्पूर्थी बनी रहेगी आप अपने महत्पूनकारियों को पूरी उर्जा के शाथ ध्यान लगा पाएंगे विद्यारत्यों को किशी विदेश शमंदी परिचा में भी शूप प्रईणाएंगे जिया दोसों तो याशमें धार्मी स्वलों पर जाएं पुझा पाठ करें घुजवी भाव पर यकिन करें दोसों आपको बताय दें कि चिटीडा पन अपने अंदर ना आने दें। दोस्तों बश इन बातों को अध्यान रखें। शाधी दस्तों आपको बिता दें। कि आने वाले श्यूव में दुसरों की दुख-दर्द और तकलिफ में उनकी शाहता करना आपका विशेश गुन रहेगा। और भगवान हिस्य बहुत इदा प्रेशन होने वाले हैं। जिए दोस्तों हम आप श्यूव को उता दें कि 33 कोटी डिविदेदिताओं के श्रुबाश घर में नजदी की रिष्तेदारों का अगमन होगा। तथा आप श्यूव विचारों का अदान परदान घर के वातारों को खुश्टमा ब ब土स्तितियां आपके परतस्ति लाब उत्पन कर रही है तो दोस्तों शमय के शाट अपने कारियों को करते रहें। अगर कोई कोड मामदी महां चल रहा है तो दोस्तों यश्मी फैसला आपके पक्ष में आपके हक में हो शकता है, कि ए दोस्तों यश्मी भगवान का शिर quietlyबात बर्मान के शबी देवदेटवाइं का शिर्बात आप शपी के जुनकाल पर रहने वाले हैं। साथ दोस्तों बर्मांड के शवी देवी देवता आपको कौश विशे शाधनियां रखने के लिए कहती है कि दोस्तों यह शमय आने वाले दोस्ते चार दिनों में आएके शाध साध वई भी हो शकता है अपने अनावश्य खर्चे पर आप रोग लगाएं अपनी कोई भी यह वर्ग घूमने फिरने में अपना शमय वैतित ना करें जो दोस्तों इंसे आप नुक्षान कर बैठेंगे ज्याओसों इसको प्रांद दोस्तों यह में आपके लव लाइफ के लिए शमय होंगे 33 कोटी देवी देवताओं के श्रबाश यह पारिवरिक जून के लिए श स्वास की बात करें तो भगवान और देवी देताओं के शिरुबाश यह स्वास यह में आपका उत्म रहेगा प्रंतु घर के किसी वरिष्ट व्यक्ति के श्वास को लेकर चिंता रह शकती है इसलिए लब परवाही ना करके तूरंद इलाज कराएं तोस्तों वीडियो के काम के कई और मंत्रा नहीं रगता बुरे कर्मों की कारण ही होली का और रावन आज भी जलते हैं जीए दोस्तों तो आप भी अपनी जुनकाल में इन बातों का ध्यान रखें तो दोस्तों उमीद करते हैं कि आज को यह वीडियो आपको बहुत यह प्रशंद आया है प्रश को मैं गुडिरी